गुमला जले के पलकोट रोड इस्थित रोटरी क्लब के सभागार में कानिय कुपज स्वनकार संग राची लोहर दग्गा गुमला के तत्वा धान में एक दिवसी संयुक्त रूप से सम्मेलन कायजन किया गया जिसमें राची लोहर दग्गार रामगर जमशेदपूर इस दोरान रवीकुमार पिंकु ने अपने संबोधन में समाज को संगठित करने पर जोड़ दिया साथी महिला सिशक्तिकर्ण बच्चों को उच्चे शिक्षा नेतिक शिक्षा पर बल दिया साथी स्वनकार संग के लिए भवन का निर्मान करने पर सहमती दी गई मही लोगों से सहयोग करने की बात कही इधर गुमला की बेटी श्वेता सोनी 12th CBSC में प्रथम टॉपर होने पर कान्य को पजिस्वनकार संग समाज द्वारा मौके पर मौमेंटो प्रशान शिक पत्र दे कर समानित किया इस दोरान संग ने उजुल भविश्य के कामना की और मही कारेकरम के दोरान उपस्तित सदस्यनंद की शोर सोनी, जवाहर सोनी, अशुक प्रसाद सोनी, विनोध सोनी, सहित सेकडो की संख्या में पहुंचे सवनकार समाज के लोगों ने बढ़ चड़ कर भाग लिया गुमला से अजित सोनी किरिवो गुमला जिला में कनोजिया स्वनकारों की एक बैटक हुई, जिसमें सामोहिक रूप से लोहरदगा जिला, राची जिला के सदस्यनंद कार लोगों पस्तिती आज यह सामोहिक बैटल जो है, इसका उद्देश से स्वनकारों के माध्यम से समाज हीद में अने को काम करना और समाज कैसे आगे बढ़े, अच्छे कामों के माध्यम से दूसरे समाज में हम एक अच्छा संदेश कैसे दे पाए, उस पर एक विचार गोश्टी था और यहां की उपस्तिती, यहां के आयोश्कों के दुवारा जो मेहनत किया गया है, इसके लिए इस कारकरम के तमाम आयोश्कों को हम राची सोना चांदी विवसाई समीती के अध्यक्ष की ओर से बहुत बहुत धन्वाद देते हैं, हमारा आज का कारकरम का एक ही मकसद था कि हम अच्छे विचारों के साथ समाज में मजबूती ला पाएं, और समाज के माद्यम से दूसरे समाज के लिए रोल मोडल बन पाएं, इसी पर सारी चर्चा के इंदित रही है, और आज यहां के लोग, लोकल कमीटी जो हमारी कनोजिया स्वनकार की कमीटी है, उन्होंने कि आने वाले दिनों में, यहां के लोगों के हीद के लिए, यहां के जरूरत को पूरा करने के लिए, यहां एक कनोजिया स्वनकार धरमसाला का निर्मान, गुमला जिला स्वनकार समाज के दौरा कराया जाएगा, जो स्वागत योग है, लेकिन वह जो निर्मान होगा समाज का धरमसाला का वासिल उजात के लिए नहीं होगा बलकि वा पूरे जमात के लिए होगा जाववत मंदों के लिए होगा आज हम लोग शिक्षा पर चर्चा किये हैं वहला उत्थान पर चर्चा किये हैं और समाज के साथ हम मिलकर कैसे चल पाए इस पर चर्चा किये हैं इसके और आप तमाम मीडिया के लोग जो उपस्तित हुए हैं, आपको भी हम अपने माध्यम से धन्वाद देना चाहते हैं। संग्ठन की मजबूती के लिए जैसा की यहां की अभी घोसना किया कि हम लोगों ने गुमला जिला में धरमशाला के निर्मान कर रहे हैं। तो स्वागत योग है इसमें जैसा के भी पिकुजी ने कहा कि जात नहीं जबात के लोगों को इसमें तरजी दी जाएगी और सारे लोगों को इसमें सुगधा दी जाएगी और संगटकन के आज के दिन में सरकार को देख लीजिए कि हमारे यहां कापी संख्या में लोग बेर जिला में जाती जनगन्ना के हिसाब से यहां लोगों को आरच्छन दिया जाए ताकि यहां के बेरोजगारों को रोजगार मिल सके